नमस्कार, मॉडर्न स्कूल गांधीधाम से मैं फोरम मेहता, आपकी हिंदी सेकंड लैंग्वेज की अध्यापिका। आप सभी का आज की ई क्लास में अभिवादन करती हूँ और आज की ई क्लास एक गीत के साथ शुरू करने जा रही हूँ। पंक्तियाँ, सजन रे झूठ मत बोलो, खुदा के पास जाना है, न हाथी है न घोड़ा है, वहाँ पैदल ही जाना है, सजन रे झूठ मत बोलो। तुम्हारे महल चौबारे यहीं रह जाएंगे सारे, अकड़ किस बात की प्यारे, अकड़ किस बात की प्यारे, ये सर फिर भी झुकाना है, सजन रे झूठ मत बोलो, खुदा के पास जाना है। तो महान आंचलिक कहानीकार फणीश्वरनाथ रेणु जी की कहानी मारे गए गुलफाम से तीसरी कसम फिल्म बनी, उसी फिल्म का यह गीत था जिसकी दो पंक्तियां मैंने आपके सामने रखी। तीसरी कसम फिल्म में यह गीत फिल्मांकन हुआ था। तो गद्य आठ, पंचलाइट। लेखक फणीश्वरनाथ रेणु, प्रकार आंचलिक कहानी। लेखक का परिचय तथा साहित्यिक योगदान। बिहार में पूर्णिया जिले के औराही हिंगना नामक गांव में फणीश्वरनाथ रेणु का जन्म हुआ था। उनकी शिक्षा भारत और नेपाल में हुई। वे 1942 ईस्वी सन में स्वतंत्रता संग्राम में कूद पड़े। 1950 ईस्वी सन में नेपाली क्रांति आंदोलन में भी हिस्सा लिया। सही मायने में रेणु जी कर्मशील सारस्वत थे। उन्नीस सौ बावन तिरपन में भीषण रूप से रोगग्रस्त रहने के बाद लेखन कार्य की ओर झुके। रेणु जी हिंदी में आंचलिक कथा की नींव रखी। बेमिसाल आंचलिक उपन्यास मैला आंचल को गोदान बाद दूसरा सर्वश्रेष्ठ उपन्यास घोषित किया गया। परती पारी कथा, जुलूस, दीर्घतपा, कितने चौराहे, पलटू बाबू रोड आदि गणमान्य उपन्यास हैं। तो एक आदिम रात्रि की महक, ठुमरी, अग्निखोर, अच्छे आदमी आदि कहानी संग्रह है। रेणु जी ने ऋणजल धनजल, नेपाली क्रांति कथा, वन तुलसी की गंध, श्रुत अश्रुत पूर्व नामक ऋतुपार्श भी लिखे हैं। उनकी कहानी मारे गए गुलफाम से तीसरी कसम नामक फिल्म बनी। अग्निखोर, अच्छे आदमी आदि प्रमुख कथा संग्रह है। रेणु जी को पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित भी किया गया।
आंचलिक कहानी किसे कहते हैं? तो स्टूडेंट्स, अभी यहाँ पर हमने इंट्रोडक्शन में देखा था, आंचलिक शब्द आया था, आंचलिक कहानी प्रकार है इस गद्य का। आंचलिक कहानी के कथानक का आधार आंचल विशेष की घटनाएं तथा वहाँ का जनजीवन होता है। तमाम परिस्थितियाँ कथा को एक नए रूप में बांधती हैं। इसमें लोक संस्कृति का चित्रण किया जाता है तथा वेशभूषा, रीति रिवाज, रहन सहन, आदर्शों, विश्वासों, भौगोलिक मान्यताओं को स्वीकृति दी जाती है। ऐसी कहानियों को हम आंचलिक कहानी कहते हैं। पात्र इस कहानी के हम देखेंगे। गोदन जो नायक है, मुनरी नायिका है इस कहानी की, गुलरी काकी मुनरी काकी की मुनरी की वह काकी है, सरपंच, दीवानजी, रुदल शाह जो एक बनिया है, कनेली जो कि मुनरी की सहेली है, छड़ीदार, कीर्तनिया, औरतें इत्यादि पात्र इस गद्य में कहानी में पाए जाते हैं। पंचलाइट कहानी हम देखेंगे। पेट्रोमैक्स यानी कि पंचलेट की खरीदारी। यहाँ पर हमने इस कहानी को पांच हिस्सों में बांट दिया है। प्रसंग अनुसार यह कहानी मैं प्रस्तुत करने जा रही हूँ। गांव में रहने वाली विभिन्न जातियां अपनी अलग-अलग टोलियों में रहती हैं। उन्हीं में से महत्व टोली के पंचों ने पिछले पंद्रह महीने से दंड जुर्माने के जमा पैसों से रामनवमी के मेले से पेट्रोमैक्स खरीदा। पेट्रोमैक्स खरीदने के बाद बचे शेष दस रुपए से पूजा की सामग्री खरीदी गई। पेट्रोमैक्स या पंचलाइट को देखने के लिए टोले के सभी बालक, बूढ़े, औरतें सभी एकत्र हो गए और सरदार ने अपनी पत्नी को आदेश दिया कि वह इसके पूजा पाठ का प्रबंध करें। पेट्रोमैक्स यानी कि पंचलाइट, पंचलाइट यानी कि पेट्रोमैक्स, तो उसी की बात यहाँ पर हुई है। आगे देखेंगे पंचलेट को जलाने की समस्या। महत्व टोले में पंचलेट आने से खुशी की लहर दौड़ गई। सब जन उत्साहित हैं, लेकिन उनके सामने गंभीर समस्या है कि पंचलेट जलाएगा कौन, क्योंकि टोले की किसी भी व्यक्ति को उसे जलाना नहीं आता था। महत्व टोली के किसी भी घर में अभी तक ढिबरी नहीं जली थी।
दिया नहीं जला था, क्योंकि अभी पंचलेट की रोशनी की जगमहाट, जगमगाहट देखना चाहते थे। पंचलेट के न जलने से पंचों के चेहरे उतर गए। राजपूत टोली के लोग उनका मजाक बना रहे थे। सभी धैर्य से इस अपमान को सह रहे थे, लेकिन दूसरे टोले की व्यक्ति से पंचलेट जलवाना नहीं चाहते थे। टोली द्वारा दंड प्राप्त गोदन की खोज। गुलरी काकी की बेटी मुनरी अपनी सहेली कनेली से कहती है कि गोदन पंचलेट जलाना जानता है, लेकिन टोली की पंचायत ने गोदन का हुक्का पानी बंद कर रखा था। हुक्का पानी बंद करने का अर्थ होता है, मुहावरा है यह, अर्थ होता है जाति से बाहर कर देना। यह सूचना सरदार तक पहुंची कि गोदन पंचलेट जलाना जानता है। सभी पंचों ने सोच विचार कर अंत में निर्णय लिया कि गोदन को बुलाकर उसी से पंचलेट जलवाया जाए। गोदन द्वारा पंचलेट जलाना। सरदार द्वारा भेजे गए छड़ीदार के कहने से भी गोदन के न आने पर गुलरी काकी गोदन को मनाने जाती है। तब गोदन ने पंचलेट में तेल भरा और जलाने के लिए स्पिरिट मांगा। स्पिरिट के अभाव में गरी नारियल के तेल से ही उसने पंचलेट जला दिया। पंचलेट के जलने पर टोली में खुशी छा गई। कीर्तनिया लोगों ने एक स्वर में महावीर स्वामी की जय ध्वनि की और कीर्तन हुआ। पंचों द्वारा गोदन को क्षमा करना। गोदन ने जिस समझदारी से पंचलेट को जला दिया था, उससे सभी प्रभावित हो गए। गोदन के प्रति सभी लोगों के मन में जो भी मैल था दूर हो गया। गोदन ने सभी का हृदय जीत लिया। मुनरी ने प्रशंसा भरी दृष्टि से गोदन की ओर देखा। सरदार ने गोदन को अपने पास बुलाकर कहा कि तुमने जाति की इज्जत रखी है, तुम्हारे सात खून माफ, खूब गाओ सलीमा का गाना। अंत में गुलरी काकी ने गोदन को रात के खाने पर निमंत्रित किया। गोदन ने एक बार फिर से मुनरी की ओर देखा, जो नजर मिलते ही लज्जा से पलकें झुका लेती है। इस प्रकार हमने पंचलाइट कहानी सुनी। गृह कार्य, प्रश्नों के उत्तर लिखिए। फर्स्ट, पेट्रोमैक्स जलाने में क्या-क्या यत्न किए जाते हैं, अपने शब्दों में लिखिए। सेकंड, मुनरी ने अपनी सहेली के कान में क्या कहा, उसका क्या असर हुआ। थर्ड क्वेश्चन, गोदन के पंचलेट पेट्रोमैक्स जलाने पर पंचों ने क्या कुछ क्या किया। इस तरह से गृह कार्य हम अपनी नोटबुक में लिखेंगे।
अब कुछ पंक्तियों के साथ आज की ई क्लास समाप्त करने जा रही हूँ। पंक्तियाँ, भला कीजिए भला होगा, बुरा कीजिए बुरा होगा। भला कीजिए भला होगा, बुरा कीजिए बुरा होगा। बही लिख लिख के क्या होगा, बही लिख लिख के क्या होगा। सब कुछ यहीं छोड़ जाना है, सजन रे झूठ मत बोलो, खुदा के पास जाना है। न हाथी है न घोड़ा है, वहाँ पैदल ही जाना है, सजन रे झूठ मत बोलो। आशा रखती हूँ आपको पंचलेट गद्य समझ में आया होगा। नए गद्य के साथ या पद्य के साथ हम फिर से मिलेंगे। धन्यवाद।